22 जनवरी 2024 ये सिर्फ एक तारीख नहीं है, दुनिया में एक नया इतिहास रचने वाला दिन है। अब बस कुछ ही दिन बाकी हैं, 500 वर्षों का लंबा इंतजार खत्म होगा जब अयोध्या के भव्य राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होते हुए पूरी दुनिया देखेगी। 22 तारीख नजदीक आते ही राम भक्तों द्वारा अलग-अलग आयोजनों की रूपरेखा बन रही है। इसी कड़ी में जिले की पर्यटन एवं धार्मिक नगरी महेश्वर में 22 जनवरी को मध्य प्रदेश की जीवनदायिनी मां नर्मदा नदी का पावन तट इक्यावन हजार दीपों से रोशन होगा। संस्था सत्यमेव जयते के तत्वाधान में अहिल्या घाट, नाविक घाट सहित नदी किनारे बने सभी घाटों पर आम जनों द्वारा दीप प्रज्वलित किए जाएंगे। संस्था सत्यमेव जयते के संयोजक और क्षेत्रीय विधायक राजकुमार मेव ने कहा कि 22 जनवरी को अयोध्या में श्री राम जी की प्राण प्रतिष्ठा होगी। उस दिन को दिवाली की तरह मनाएंगे। नगर के प्रत्येक घर से 25 दिए आमजन अपने साथ लाएंगे और महेश्वर के घाटों पर जलाएंगे। भव्य रंगोली भी यहां बनाई जाएगी। इसके एक दिन पूर्व 21 जनवरी को रणजीत हनुमान मंदिर से केरिया खेड़ी स्थित रामकुंड तक पैदल भगवा ध्वज यात्रा भी निकाली जाएगी, जिसमें महिलाएं कलश लेकर शामिल होंगी। वहीं 22 तारीख को शहर के प्रत्येक राम मंदिर में विशेष पूजन होगा, अलग-अलग आयोजन होंगे। हनुमान मंदिरों में महाआरती, काकड़ आरती और भंडारों का आयोजन होगा। उक्त आयोजनों को लेकर सभी मंदिरों सहित किले पर आकर्षक लाइटिंग की गई है। पूरा शहर श्री राम जी के ध्वज और पताकाओं से दमक उठा है।
500 वर्ष के बाद बहुत ही शुभ दिन आया है, उस शुभ दिन का हमें लाभ लेना है। 21 तारीख को भगवा कलश यात्रा हम महेश्वर से रामकुंड केरिया खेड़ी निकाल रहे हैं, उसमें शरीक हो, जुड़े और उसमें अपनी भागीदारी अर्जित करें। और, अ, महेश्वर का सामना घाट और अन्य घाट, सभी घाटों पे हमें 51,000 दीपों से दीप प्रज्वलित करना है और रंगोली बनाना है। इतना उत्सव मनाना है कि दीपावली लोगों को और थोड़ा सी कम लगने लग जाए। और 22 जनवरी ये जहाँ जब हमारे राम जी अपने मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं, वो ज्यादा अच्छी लगने लग जाए।
Local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।